हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। D.El.Ed 3rdsemesterexam की हिंदी की क्लास में आपके लेखकों और कवियों के जीवन परिचय चल रहे थे जो कंप्लीट हो गए थे। आज की क्लास में हम आपका हिंदी का दूसरा चैप्टर स्टार्ट करेंगे जो है आपका शब्द व शब्द के भेद। चलिए, जो आपका फर्स्ट चैप्टर है वहाँ से आपकी रचनाएँ सीधे सीधे पूछी जाती हैं, तो रचनाओं को याद कर लेना, उनके जो भी लेखक हैं या रचनाकार हैं उनको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। चलिए, शब्द क्या होता है सभी बच्चे जानते होंगे क्योंकि आपने ये पढ़ा हुआ है। शब्द शब्द क्या होते हैं? वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। जैसे हमने वर्ण ले लिया, जैसे क, म और ला। अब हम क्या करें, इसको कमल एक उसमें अरेंज करें या क्या बना दिया, कमल। तो ये क्या है, अर्थ दे रहा है कमल, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, शब्द। लेकिन अगर हमने इसको इस तरीके से बना दिया ल म क, ठीक है, या फिर क्या बना देते हैं ल क म, तो ये कोई अर्थ दे रहा है? नहीं दे रहा, इसलिए ये क्या होगा, ये शब्द नहीं होगा। वर्णों का सार्थक समूह ही क्या कहलाता है, शब्द कहलाता है। जिस प्रकार से आप देख पा रहे होंगे, कमल हो गया, पुस्तक हो गया, खिलाड़ी हो गया, और भी नाम आप लिख सकते हैं यहाँ पर, जैसे मेज हो गई, ठीक है, दरवाजा हो गया, कलम हो गई, कलम बन जाएगा, ठीक है, कलम, कलम यानी कि पेन। कमल और कलम में वर्ण आपके तीन ही है, बस इधर उधर अरेंज कर किया हमने तो क्या बन गया आपके, दोनों ही ऐसे शब्द बने जिनका मतलब अर्थ निकला निकल रहा है, यानी कि वर्णों का ऐसा समूह बनकर आया है जो अर्थ दे रहा है, कलम और कमल दोनों ही। तो ये दोनों आपके क्या हो जाएंगे, शब्द हो जाएंगे। तो यहाँ से आप समझ गए कि शब्द क्या है, वर्णों का सार्थक समूह। अगर आपसे कभी पूछा जाए कि वाक्य क्या होता है, तो वाक्य होता है शब्दों का सार्थक समूह, ठीक है, शब्दों का सार्थक समूह कहलाता है वाक्य। तो समझ पा रहे होंगे आप कि क्या हुआ, वर्ण, वर्ण जब मिले, वर्ण का सार्थक समूह बना तो वो हो गया शब्द। शब्द जब कई सारे मिलेंगे और एक अर्थ दे रहे होंगे तो वो क्या कहलाता है, आपका वाक्य कहलाता है। अब आते हैं शब्द के भेद पर। तो शब्द का पहला भेद है रचना के आधार पर। रचना यानी कि इनकी बनावट के आधार पर कैसे बनते हैं। तो ये तीन प्रकार के होते हैं, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। ये योग रूढ़ आपका 2016 में D.El.Ed की जो 3rd semester की परीक्षा थी उसमें ये पूछा गया था योग रूढ़ शब्द क्या है। तो चलिए इसको देखते हैं। पहले आते हैं रूढ़ शब्द पे। तो रूढ़ शब्द क्या होते हैं, वे शब्द जिन्हें तोड़ने के लिए या तोड़ने पर या उनके खंड करने पर उन खंडों का कोई अर्थ ना निकले, उन खंडों का कोई अर्थ ना निकले, अर्थात ऐसे शब्द जो अन्य शब्दों के योग से ना बने हों, उनको ही क्या बोलते हैं? रूढ़ शब्द कहते हैं। यानी कि जैसे हमने अभी कमल की बात कर रहे थे तो हम क्या करें, इस कमल के टुकड़े कर दे, का प्लस मा प्लस ला, तो हम देख पाएँगे इस का का कोई अर्थ नहीं निकलेगा, माँ का कोई अर्थ नहीं निकलेगा और ला का कोई अर्थ नहीं निकलेगा। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जो भी शब्द होगा उसके सार्थक खंड नहीं किए जा सकते हैं, वो कहलाते हैं आपके रूढ़ शब्द। जैसे पानी, पानी को अगर आप तोड़ेंगे तो क्या हो सकता है इसका, पा प्लस नी, ठीक है, तो पानी का कोई अर्थ निकल के आ रहा, पा और नी का कोई अर्थ नहीं निकल रहा है। पानी जब बन जाता है तो उसका एक अर्थ निकल कर आता है। तो उम्मीद करती हूँ आप समझ गए होंगे यहाँ से। नेक्स्ट है कल, कल को अगर आप तोड़ेंगे तो का प्लस ला, और जिसमें का का कोई अर्थ नहीं निकल रहा, ला का भी कोई अर्थ नहीं निकल रहा। ऐसे घर, घास, मकान, रोटी, कपड़ा, कपड़ा हो गया आपका कपड़ा, तो इसको का प्लस पा प्लस ला कर, ड़ा कर दोगे तो भी कोई अर्थ नहीं निकलना। तो कुल मिला के रूढ़ शब्द क्या होते हैं, ऐसे शब्द जिनके सार्थक टुकड़े ना किए जा सके, यानी कि जिनको तोड़ेंगे तो उन टुकड़ों का कोई अर्थ नहीं निकलेगा, वो शब्द कहलाते हैं आपके रूढ़ शब्द। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या है आपका यौगिक शब्द। तो यौगिक शब्द नाम से क्लियर हो रहा होगा, यौगिक यानी कि दो शब्द का योग हो रहा होगा यहाँ पर। तो वे शब्द जो दो या दो से अधिक शब्द के मेल से बनते हैं वही कहलाते हैं आपके यौगिक शब्द। जैसे हिम प्लस आलय, क्या बना, हिमालय। हिम का भी अर्थ निकलेगा और आलय का भी अर्थ निकल रहा है। ऐसी विद्या प्लस आलय क्या बन जाएगा, विद्यालय। ऐसी भी संधियों में आपको पढ़ाया था क्या, देवालय, देव प्लस आलय क्या बन जाता है आपका, देवालय। विश्वविद्यालय भी जब इसको तोड़ोगे तो विश्व का अलग अर्थ निकलेगा, विद्यालय का अलग अर्थ निकलेगा। तो विश्वविद्यालय भी कैसा शब्द है, योग, यौगिक शब्द है। प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, ये सब क्या है, यौगिक शब्द हैं, दो शब्दों से मिलकर बने हुए हैं। छात्रावास, छात्रों के लिए आवास स्थान होता है ना, ये भी क्या हो जाएगा आपका, यौगिक हो जाएगा। अच्छा, छात्रावास यहाँ पर शब्द आया है तो क्या, अच्छा ये तो आपका संस्कृत में मैंने समास पढ़ाए हैं, फिर भी छात्रावास में कौन सा समास होगा, तत्पुरुष समास होगा। छात्रों, सॉरी हाँ, तत्पुरुष समास, छात्रों के लिए आवास, ठीक है। संप्रदान का तत्पुरुष हो जाएगा क्योंकि संप्रदान जो विभक्ति है, कारक है ना, उसके चिन्ह का लोप हो रहा है यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऐसे नेक्स्ट आप विद्यालय वगैरह भी, ये सब आपके वहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेंगे। विद्यालय हो गया, हिमालय हो गया, ये संधि में भी आपके बनेंगे और समास में भी आपके आ सकते हैं। नेक्स्ट है आपका योगरूढ़ शब्द। तो ये आपका 2016 में पूछा गया था, यहाँ पर सन डाल लेना, ठीक है। मैं आपको बता दे रही हूँ, थोड़ा टाइम नहीं मिल पाया था इसलिए मैं भूल गई डालना। तो योगरूढ़ जो शब्द हैं वो आपके क्या होते हैं, एक तरीके से जो बहुव्रीहि समास आपने पढ़ा होगा ना, उसमें क्या होता है कि जो समासिक पद होगा ना, जब वो उसको तोड़ेंगे यानी कि तो उसका कुछ अलग अर्थ निकल रहा होगा, लेकिन जब वो बन जाता है तो उसके बाद कोई अलग ही चीज़ का अर्थ देता है। यानी कि दो शब्द जब जुड़ जाते हैं तो वो किसी और का ही ध्यान दिलवाते हैं। जैसे आपके सामने क्या बोल दे, गजानन, गज प्लस आनंद, ठीक है, गजानन। और गजानन ध्यान किसका दिलवा रहा है? गणेश जी का। तो यहाँ पर समास अगर पूछा जाए तो क्या हो जाएगा? बहुब्रीहि समास। और ये शब्द आपका क्या बन जाएगा? योग रूढ़ शब्द। तो योग रूढ़ शब्द की परिभाषा देखते हैं क्या होती है। वे शब्द जो दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से बनते हैं पर अपना सामान्य अर्थ छोड़कर एक विशेष अर्थ प्रकट करने लगते हैं, यही कहलाते हैं योग रूढ़ शब्द। उनका जो सामान्य सब अर्थ होगा उसको नहीं देंगे। जैसे नीलकंठ, तो नीलकंठ कौन हो जाते हैं आपके? शिव जी को बोला जाता है नीला है कंठ जिसका, नील प्लस कंठ, अर्थ तो निकल रहा है नीला है कंठ जिसका, यानी कि नीला है कंठ, लेकिन वो ध्यान किसका दिलवा रहे हैं आपका? शिव जी का, तो नील प्लस कंठ। ऐसी पंख प्लस जा, पंकज, तो पंकज का अर्थ होता है कमल, कमल को बोलते पंकज। पंक मीन्स होता है कीचड़ और ज मीन्स उत्पन्न होने वाला, कीचड़ में उत्पन्न होने वाला क्या कौन है आपका? कमल। और कीचड़ में वैसे बहुत सारी चीज़ें उत्पन्न होती हैं, ठीक है। ऐसे आपका क्या है, चार प्लस पाई, चार पाई क्या हो जाएगा? चार पैरों का समूह बोल सकते हो। अब चार पाई की बात करें तो बहुत सारी चीज़ें आपको, जैसे बाइक और कार वगैरह हो गई, चार पहिए होते हैं ना उनके। ऐसी कुर्सी हो गई, चार पैर होते हैं ना उसके, लेकिन चार पाई का जैसे ही नाम आएगा तो आपके सामने एक खाट या खटिया टाइप की इमेज बन रही होगी। कुर्सी क्यों नहीं आई? कुर्सी में भी तो चार पैर होते हैं। मेज हो गई, मेज क्यों नहीं आई? उसमें भी चार पैर होते हैं, ठीक है। तो ये क्या होते हैं योग रूढ़ शब्द? इनका जो सामान्य अर्थ निकल रहा होता है उसको छोड़कर एक विशेष अर्थ दे लेने लगते हैं या एक विशेष चीज़ का ध्यान दिलवाएंगे। एक तरीके से आप बहुब्रीहि समास की तरफ जा सकते हैं इसमें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। योग रूढ़ शब्द समझ में आ गए। कितने थे रचना के आधार पर शब्द? तीन प्रकार के, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द। रूढ़ शब्द क्या होते थे? ऐसे शब्द मतलब जिनके अगर टुकड़े किए जाएं, ऐसे शब्द जिनके सा, सार्थक टुकड़े ना किए जा सके, यानी कि जिनके टुकड़े करने पर उनका कोई अर्थ ना निकले, वो रूढ़ शब्द कहलाते हैं। यौगिक शब्द दो या दो से अधिक शब्दों के मेल को यौगिक शब्द कहते हैं। और योग रूढ़ शब्द क्या है? वे शब्द जो दो या दो से अधिक शब्दों के मिलने पर बनते हैं पर अपना सामान्य अर्थ छोड़कर एक विशेष प्रकार का अर्थ प्रकट करते हैं, वही आपके कहलाते हैं योग रूढ़ शब्द। अब आते हैं उत्पत्ति के आधार पर शब्द के भेद। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके, क्योंकि यहाँ से क्या है, डेफिनेशन तो बहुत कम आपकी पूछी जाती है, सीधे सीधे आपको दो तीन शब्द दे दिए जाते हैं और आपको उनके तत्सम तद्भव लिखने होंगे, या फिर ऑप्शन में आपसे पूछे जा सकते हैं, कोई भी एक ऑप्शन दे दिए, जैसे घड़ी साज शब्द आपका पूछा गया है कि घड़ी साज निम्नलिखित में से कौन सा शब्द है, देशज, विदेशज, संकर, यौगिक, योग रूढ़, तो ये सब आपका आया हुआ था, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। उत्पत्ति के आधार पर शब्द के भेद हैं आपके पांच, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज और संकर। तत्सम तद्भव आपसे बहुत सारे पूछे गए हैं इस सेमेस्टर में। तो तत्सम शब्द क्या होते हैं? वे शब्द जो संस्कृत से ज्यों के त्यों लिए गए हैं, उनको कहते हैं तत्सम शब्द। तत्सम, सम लगा हुआ है ना, बस यहीं से याद करो, सा से संस्कृत। तो ऐसे शब्द जो संस्कृत से ज्यों के त्यों हिंदी में प्रयोग होने लगे हैं, उनको बोला जाता है तत्सम शब्द। जैसे कार्य, अमृत, राष्ट्र, गर्दभ, भ्रकुटी, वर्ष, ये सभी। ठीक है, ऐसे कूप हो गया, कोकिल हो गया, ऐसे बहुत सारे शब्द हैं जो क्या है, उत्साह, उत्साह सुना है ना, उत्साह, ये सब क्या है, जैसे संस्कृत में यूज़ होते हैं वैसे ही क्या है यहाँ पर यूज़ होने लगे। अग्नि, अग्नि तो बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। ठीक है, अग्नि, अग्नि आग को कहते हैं अग्नि। नेक्स्ट आते हैं तद्भव शब्दों पर। तो तद्भव शब्द क्या होते हैं? वे शब्द जो संस्कृत के हैं किंतु धीरे धीरे उनका रूप बदल गया और हिंदी में प्रयुक्त होने लगे। ठीक है, संस्कृत के तो थे पर जब उन्हें लोग बोलते थे तो बोलने में क्या होता है, थोड़ा बहुत चेंजेस हो जाता है और वैसे ही वो धीरे धीरे आगे चल के बोले जाने लगे। यानी कि उनमें एक तरीके से बोल सकते हो कि संस्कृत में जैसा शब्द था उससे वो जब वो हिंदी में आए तो थोड़ा सा बदलाव हो गया उस शब्द में, वो होता है आपका तद्भव शब्द। तत्सम तो संस्कृत में जैसा था वैसा ही हिंदी में रहेगा। तद्भव क्या होते हैं, संस्कृत में जैसे थे उससे थोड़ा सा रूप बदल कर हिंदी में प्रयुक्त होते हैं, वो तद्भव कहलाते हैं। जैसे काज या कारज, ये किसका है, कार्य का होता है। ठीक है, कार्य का होता है काज या कारज। अमीय किसका है, अमृत का है, अमृत को कहते हैं अमीय। गधा तो गर्दभ का है, यानी कि गधा समझ ही गए आप लोग। भौं, अभी जो भ्रकुटी दिखाई थी, भ्रकुटी को हिंदी में बोलते हैं भौं। वर्ष, वर्ष इस तरीके से लिखा जाता था ना वर्ष, बस उसी का क्या है, बरस। अब यहाँ पर मैं आपको कुछ बता दूं, एक तो आपका पूछा गया था कि आग और हाथी का तत्सम लिखिए। आग और हाथी का तत्सम, आग का तत्सम तो भी बता दिया आपको, अग्नि होता है, और हाथी का तत्सम होता है हस्ती। ठीक है, इसको नोट कर लेना। वैसे मैं आपको तत्सम तद्भव एक साथ कराऊंगी, पर यहाँ कुछ बता देती हूँ। ये क्वेश्चन आपका 2016 में आया था, आग और हाथी का तत्सम शब्द लिखिए हस्ती। एक आपका आया है कि दो शब्द दिए थे आपके, उत्साह, चितेरा, इनका तद तत्सम लिखिए। उत्साह और चितेरा का तत्सम लिखना है, तो उत्साह का तत्सम होता है आपका उत्साह। ठीक है, उत्साह का तत् नीचे जो लिख रही हूँ वो तत्सम है, और आप देख भी पा रहे होंगे तत्सम क्या है, थोड़ा बोलने में ऐसा लगता है ना कि कठिन से है या फिर उच्चारण करने में दिक्कत सी आ रही है कि संस्कृत के शब्द में तो संस्कृत अक्सर लोग सही से बोल नहीं पाते हैं, तो आप ऐसे भी समझ सकते हो कि थोड़ा सा इनकी बनावट आपको लिखने में भी थोड़ी सी कठिन सी लग रही होगी। ठीक है, चित चितेरा तो इसका क्या हो जाएगा, चित्रकार। ठीक है, चितेरा को बोलते हैं हम चित्रकार तत्सम में।
नेक्स्ट आपको मैं दो देना चाहूँगी जिनके आप मुझे तद्भव बताएँगे और ये आए हुए हैं। पहला है आपका कोकिल और दूसरा है कूप। कोकिल और कूप का तद्भव आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना, कोकिल का तद्भव क्या है और कूप का तद्भव क्या है, ये आपका क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, देशज शब्द क्या होते हैं? तो देशज शब्द क्या होंगे? स्थानीय बोली, यानी कि अपने आसपास क्षेत्रों में जो शब्द बोले जाते हैं उनको हम बोलते हैं देशज शब्द। जैसे होगा आपका लोटा हो गया, धकाधक हो गया, ठीक है, ये जो शब्द हैं आपके ये क्या है? देशज शब्द हैं। नेक्स्ट है आपका विदेशज शब्द, यानी कि विदेशी शब्द, इनको आगत शब्द भी बोलते हैं। ये शब्द क्या है? किसी दूसरी भाषा से हमारी भाषा में आ गए हैं। तो वे शब्द जो किसी दूसरी भाषा से स्वीकार कर लिए हैं विदेशी शब्द कहलाते हैं। पहला जैसे अरबी से कुछ शब्द लिए गए हैं, आप अरबी के शब्द खुद ब खुद समझ में आ जाते हैं, अरबी या फारसी के, जैसे क्या हो गया आफत, कत्ल, फ़कीर, आदमी, खुफिया, कैदी, खून, ये सब क्या है आपके फारसी भाषा से लिए गए हैं। अंग्रेजी भाषा के शब्द कौन-कौन से, जैसे अफसर हो गया, college, doctor, ticket, curfew, engine, nurse, school, machine. School को हिंदी में क्या बोलते हैं हम लोग? विद्यालय यूज़ करते हैं ना स्कूल के लिए, लेकिन स्कूल क्या है आपका एक इंग्लिश का शब्द है और इसको हम हिंदी में भी स्कूल स्कूल लिखने लगे हैं, ठीक है। तो ये क्या है? अंग्रेजी भाषा से हमारी भाषा में आ गया। पुर्तगाली शब्द में क्या है? कनस्तर, आलपीन, अलमारी, इस्पात, स्त्री, कप्तान, मिस्त्री, ये सब पुर्तगाली हैं। इसमें आप आलपीन और अलमारी पे स्टार बना लो, ये आपका पूछा जा सकता है। फ्रांसीसी शब्द क्या है? काजू, कारतूस, कूपन, ये सब क्या है? फ्रांसीसी शब्द हैं आपके। नेक्स्ट आते हैं आपका संकर शब्द। तो संकर शब्द क्या, क्या होते हैं? ऐसे शब्द होते हैं संकर शब्द जिनका अर्थ जो क्या है, बहुत सारी दो या दो या तीन भाषाओं से मिलकर बने हुए हैं। संकर का मतलब क्या है? मिला जुला, यानी कि जुड़ा होना। तो ऐसे शब्द जो भाषाओं के मिश्रण से बने हों उनको कहते हैं संकर शब्द। मिश्रित, जैसे हिंदी और अंग्रेजी को मिलाकर एक शब्द बना दिया, रेल गाड़ी, चलिए ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है आपका? कपड़ा उद्योग, माल गोदाम, पूंजीपति, ये सब क्या है? संकर शब्द हैं। नेक्स्ट आपसे एक क्वेश्चन मेरे माइंड में अभी आ रहा है, जिसे मैंने अभी आपको दिया था घड़ी साज शब्द, तो इसका आंसर और, और आप लोग मुझे बताएँगे घड़ी साज शब्द कैसा शब्द है आपका। घड़ी साज ये यौगिक है, योगरूढ़ है, रूढ़ है, कैसा है? विकारी, अविकारी, संकर, जितने पढ़ाएँ घड़ी साज। अच्छा चल चार ऑप्शन मैं दे देती हूँ इसके लिए। घड़ी साज शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? देशज, पहला ऑप्शन है देशज, दूसरा ऑप्शन है संकर, तीसरा ऑप्शन है विकारी और चौथा ऑप्शन है रूढ़। अब इन चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि घड़ी साज शब्द आपका कौन सा शब्द है, ठीक है। चलिए आज की क्लास में बस इतना ही रखते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में जिसमें आपके मैं शब्द के जो भी भेद बाकी के बचे होंगे विकारी अविकारी उनको कंप्लीट कराऊंगी, ठीक है। चलिए अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye bye, take care.